Hello friends, welcome back to STUDYKAR. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज हम डिस्कस करेंगे 27 दिसंबर 2021 से related most important current affairs. तो दोस्तों आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। ये लेक्चर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। लास्ट में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। चलिए अब डिस्कस करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। नई दिल्ली में आयोजित 35वें हुनर हाट का आयोजन किस मंत्रालय के द्वारा किया गया? तो इसका आंसर होगा अल्पसंख्यक मंत्रालय के द्वारा। दोस्तों हाल ही में नई दिल्ली में 35वां हुनर हाट का आयोजन किया गया है, तो इसका आयोजन किसने करवाया है? अल्पसंख्यक मंत्रालय के द्वारा। याद रखिएगा कि जितने भी हुनर हाट का आयोजन होता है पूरे देश में, उनका आयोजन कौन करवाता है? अल्पसंख्यक मंत्रालय। तो दोस्तों जो नई दिल्ली का जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम है, तो वहां पर हाल ही में अल्पसंख्यक मंत्रालय की ओर से हुनर हाट का आयोजन किया गया है। इसमें देश भर के जो शिल्पकार हैं और कारीगर हैं वो अपने उत्पादों की प्रदर्शनी लगाते हैं। यानी दोस्तों जो भी शिल्पकार और कारीगर होते हैं उनके द्वारा जो बनाई गई विशेष प्रकार की चीजें हैं उनकी प्रदर्शनी लगाई जाती है हुनर हाट में। और इसकी थीम क्या है? तो वोकल फॉर लोकल। और अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री कौन है अभी वर्तमान में? तो उनका नाम याद रखिएगा, मुख्तार अब्बास नकवी। अगला क्वेश्चन है, वाडा के द्वारा 2021 में जारी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के सबसे बड़े डोपिंग उल्लंघनकर्ताओं की सूची में भारत का स्थान क्या है या भारत कौन से स्थान पर है? आंसर है इसका तीसरा। दोस्तों भारत दुनिया के उन देशों की सूची में शामिल है जहां डोपिंग के सर्वाधिक मामले पाए गए हैं और 2019 में डोपिंग रोधी नियमों का उल्लंघन करने के मामले के आधार पर वह तीसरे स्थान पर है। दोस्तों डोपिंग क्या होती है कि जब कोई एथलीट या खिलाड़ी किसी प्रतिबंधित दवा का उपयोग करता है तो इस स्थिति को डोपिंग कहा जाता है। तो भारत में 2019 में जो मामले पाए गए हैं वो पाए गए हैं एक सौ बावन, जो कि विश्व के कुल मामलों का 17% है। यानी 17% मामले केवल भारत में पाए गए हैं। इसके आधार पर 2019 में डोपिंग रोधी नियमों का उल्लंघन करने के मामले में भारत तीसरे स्थान पर है। पहले स्थान पर रूस है, दूसरे नंबर पर है इटली और तीसरे नंबर पर है भारत। दोस्तों अब हम बात करेंगे विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी की, यानी डोपिंग की गतिविधियों को रोकने वाली विश्व स्तर की संस्था का क्या नाम है? विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी या वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। इसे हम वाडा के नाम से भी जानते हैं। इसका गठन 1999 में किया गया था। इसका मुख्यालय है मॉन्ट्रियल, क्यूबेक, कनाडा में। दोस्तों विडोल्ट वाका जो हैं इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। और दोस्तों भारत में जो डोपिंग रोधी एजेंसी है उसका क्या नाम है? नाडा। क्या नाम है दोस्तों? याद रखिएगा नाडा। इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने किस देश को सहायता प्राप्त करने के लिए एक प्रस्ताव अपनाया है?
आंसर इसका अफगानिस्तान। दोस्तों, यूनाइटेड नेशन सुरक्षा परिषद ने सर्वसम्मति से संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा प्रस्तावित एक प्रस्ताव को मंजूरी दी है जो अफगानिस्तान में मानवीय राहत की सुविधा प्रदान करेगा। दोस्तों, हुआ क्या है कि जो यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल है या सुरक्षा परिषद है, उसमें अमेरिका ने एक प्रस्ताव रखा था जिसमें यह कहा गया था कि जो अफगानिस्तान है उसकी मानवीय आधार पर सहायता की जाए। तो इस पर जो सुरक्षा परिषद के सदस्य थे उन्होंने अपनी सहमति जताई है। दोस्तों, उसमें यह भी कहा गया है कि जो हम अफगानिस्तान को मदद करने वाले हैं उसमें जो तालिबान है उससे जुड़ी संस्थाओं पर जो प्रतिबंध लगाया गया है उसका उल्लंघन नहीं होगा। यानी हम अफगानिस्तान की मदद भी कर सकते हैं और जो हमने तालिबान पर प्रतिबंध लगाया है उसका भी उल्लंघन नहीं होगा। दोस्तों, अब हम बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की, यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की। दोस्तों, यह संयुक्त राष्ट्र के छह अंगों में से एक अंग है और इसका कार्य है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को सुनिश्चित करना। इसकी स्थापना कब की गई थी? 24 अक्टूबर 1945 को। हेडक्वार्टर जरूर ध्यान से सुनिएगा, इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क, संयुक्त राज्य अमेरिका में। अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, किस भारतीय खिलाड़ी ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? आंसर है इसका हरभजन सिंह। दोस्तों, हरभजन सिंह ने इसकी जानकारी हाल ही में सोशल मीडिया पर दी है कि अब वो क्रिकेट से संन्यास ले रहे हैं और सभी फॉर्मेट से। दोस्तों, हरभजन सिंह ने हैट्रिक लेने के मामले में वो पहले ऐसे प्लेयर थे या गेंदबाज थे जिन्होंने टेस्ट में हैट्रिक ली थी। उन्होंने 2001 में बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन मैचों में 32 विकेट लिए थे। दोस्तों, Harbhajan Singh T twenty world cup 2007 और वनडे वर्ल्ड कप 2011 की विजेता टीम के सदस्य भी रह चुके हैं। अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, किस राज्य ने धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार का संरक्षण विधेयक 2021 पेश किया है? तो आंसर इसका कर्नाटक। दोस्तों, हाल ही में कर्नाटक ने धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार का संरक्षण विधेयक 2021 कर्नाटक राज्य विधानसभा में पेश किया है। यह विधेयक गलत बयानी, जबरदस्ती, धोखाधड़ी, लालच या शादी के माध्यम से एक धर्म से दूसरे धर्म में धर्मांतरण पर रोक लगाता है। यानी दोस्तों, जो धर्म का कन्वर्जन है उसको रोकने के लिए यह विधेयक लाया गया है। और अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड राज्यों के जैसे भी इसने धर्म परिवर्तन को प्रतिबंधित करने के लिए कानून बनाया है।
दोस्तों, अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम STUDYKar नॉलेज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। पहला क्वेश्चन है, उड़ीसा की सबसे लंबी नदी कौन सी है? आंसर है इसका महानदी। लेकिन आप ध्यान से सुनिएगा कि हाल ही में उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने इसी महानदी पर उड़ीसा के सबसे लंबे पुल का भी उद्घाटन किया है। अगला प्रश्न है, डाफला की पहाड़ियां मुख्य रूप से किस राज्य में पाई जाती हैं या किस राज्य में है? आंसर होगा इसका अरुणाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, बराबर की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? आंसर होगा इसका बिहार। पारंपरिक रंगमंच कला कृष्णाट्टम किस राज्य से संबंधित है? आंसर होगा इसका केरल। किस वर्ष में भारत के संविधान में नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था? तो आंसर इसका उन्नीस सौ इक्यावन में। किस प्राचीनतम ग्रंथ के श्लोकों को संगीतबद्ध किया गया है? तो आंसर है इसका सामवेद को। चलिए अब हम अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं Current Affairs से रिलेटेड, तो ध्यान से सुनिएगा। हाल ही में सुशासन दिवस या गुड गवर्नेंस डे कब मनाया गया? तो इसका आंसर होगा 25 दिसंबर को। दोस्तों, सुशासन दिवस भारत में हर साल पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती पर मनाया जाता है और इनकी जयंती होती है 25 दिसंबर को। दोस्तों, सुशासन दिवस को मनाने की शुरुआत साल 2014 से हुई थी, जब मोदी गवर्नमेंट सत्ता में आई थी। दोस्तों, अटल बिहारी वाजपेयी का जन्म 25 दिसंबर 1924 को ग्वालियर मध्य प्रदेश में हुआ था। अब हम बात करते हैं अटल बिहारी वाजपेयी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। दोस्तों, वर्ष उन्नीस सौ बानवे में उन्हें पद्म भूषण सॉरी पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था और 2014 में उन्हें भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया। तीन बार वो भारत के प्रधानमंत्री रहे हैं। सबसे छोटा कार्यकाल अटल बिहारी वाजपेयी जी का रहा है, तेरह दिनों का। पहली बार इनकी सरकार तेरह दिनों की बनी, दूसरी बार इनकी सरकार तेरह महीने की और तीसरी बार जो इनकी सरकार बनी थी ये पांच साल के लिए बनी गई थी। दोस्तों, अटल बिहारी वाजपेयी की बात करें तो उन्नीस सौ चौरानवे में इन्हें सर्वश्रेष्ठ सांसद का भी पुरस्कार मिला और 16 अगस्त 2018 को अटल बिहारी वाजपेयी जी की मृत्यु हो गई थी। तो दोस्तों, ये थी कुछ इंपॉर्टेंट बातें अटल बिहारी वाजपेयी जी से संबंधित। अगला प्रश्न है, किस देश ने सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप फुटबॉल का खिताब जीता है? आंसर है इसका बांग्लादेश। तो दोस्तों, बांग्लादेश ने फाइनल में भारत को हरा करके सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप का खिताब जीता है। बांग्लादेश की साहिदा अख्तर रिपा ने टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा गोल किए हैं और गोलों की संख्या थी इनकी पांच। इसके लिए उन्हें मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का भी पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों, इस चैंपियनशिप का आयोजन 11 से 22 दिसंबर 2021 के बीच बांग्लादेश की राजधानी ढाका में किया गया था। और दोस्तों, किस स्टेडियम में किया गया था? तो मुस्तफा कमाल स्टेडियम में।
चलिए अब हम बात करते हैं सैफ की। तो सैफ का फुल फॉर्म होता है साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन, जिसकी स्थापना उन्नीस में हुई थी। हेडक्वार्टर है इसका ढाका बांग्लादेश में। और इसके मेंबर कितने हैं दोस्तों? तो इसके कुल सेवन मेंबर हैं। कौन कौन से हैं? बांग्लादेश, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और भूटान। प्रेसिडेंट की बात करें तो काजी सलाउद्दीन जो हैं वो बांग्लादेश के हैं और वो अभी सैफ के प्रेसिडेंट हैं। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने शक्ति आपराधिक कानून संशोधन विधेयक 2020 पारित किया है? तो इसका आंसर होगा महाराष्ट्र। दोस्तों, इस विधेयक का मुख्य उद्देश्य है महिलाओं के खिलाफ अपराध पर लगाम लगाना और महिलाओं और बच्चों के खिलाफ अपराध के लिए कड़ी सजा का प्रावधान करना। दोस्तों, इस बिल में 16 साल से कम उम्र की महिलाओं से रेप और गैंग रेप जैसे जघन्य अपराधों के लिए मौत की सजा का प्रावधान रखा गया है या उम्र कैद का प्रावधान है। दोस्तों, बलात्कार और सामूहिक बलात्कार के जघन्य अपराधों के लिए मृत्युदंड को मंजूरी देने वाला आंध्र प्रदेश के बाद महाराष्ट्र भारत का दूसरा स्टेट बन गया है। बात आई है महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। राजधानी है मुंबई और महाराष्ट्र का जो स्थापना दिवस है वो हर साल एक मई को मनाया जाता है और गुजरात का भी एक मई को ही मनाया जाता है। दोस्तों, जो महाराष्ट्र का उच्च न्यायालय है वो है मुंबई में और यहाँ की जो भाषा है वो है मराठी। लोकसभा सदस्यों की संख्या है 48, राज्यसभा सदस्य हैं 19 और विधानसभा सदस्य हैं 288। दोस्तों, महाराष्ट्र के पहले चीफ मिनिस्टर कौन थे? तो उनका नाम था वाई बी चौहान। और वर्तमान में कौन है चीफ मिनिस्टर महाराष्ट्र के? तो उद्धव ठाकरे हैं। पहले राज्यपाल कौन थे? श्री प्रकाश थे। और वर्तमान के राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। चलिए फ्रेंड्स, अब हमने जितने भी क्वेश्चन डिस्कस किए हैं तो उनका हम एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं, तो आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। पहला क्वेश्चन है, नई दिल्ली में आयोजित 35वें हुनर हाट का आयोजन किस मंत्रालय के द्वारा किया गया है? आंसर होगा इसका अल्पसंख्यक मंत्रालय के द्वारा। वाडा द्वारा 2021 में जारी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के सबसे बड़े डोपिंग उल्लंघनकर्ताओं के मामले में भारत का स्थान कौन सा है? तो आंसर होगा इसका तीसरा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने किस देश को सहायता प्राप्त करने के लिए एक प्रस्ताव अपनाया है? तो आंसर होगा इसका अफगानिस्तान। किस भारतीय खिलाड़ी ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? आंसर होगा इसका हरभजन सिंह। और अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने धर्म की स्वतंत्रता के लिए अधिकार का संरक्षण विधेयक 2021 पेश किया है? आंसर होगा इसका कर्नाटक। दोस्तों, अगला प्रश्न है, हाल ही में सुशासन दिवस यानी गुड गवर्नेंस डे कब मनाया गया? आंसर होगा इसका 25 दिसंबर को। किस देश ने सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप, जो कि फुटबॉल की चैंपियनशिप है, तो इसका खिताब किसने जीता है? आंसर होगा बांग्लादेश। और किस राज्य सरकार ने शक्ति आपराधिक कानून विधेयक 2020 को पारित किया है? तो आंसर होगा इसका महाराष्ट्र।
चलिए फ्रेंड्स, अब हम GK से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। किस देश से अलग होकर साल 1971 में बांग्लादेश का निर्माण हुआ था? तो आंसर इसका पाकिस्तान। कंप्यूटर की भाषा में डब्ल्यू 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 का अर्थ क्या होता है? तो वर्ल्ड वाइड वेब होता है। एक किलोबाइट में कितनी बाइट होती हैं? तो आंसर होगा इसका 1024 बाइट होती हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के ऐतिहासिक अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू। केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह का साथी कौन था? आंसर है इसका बटुकेश्वर दत्त। मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले कब की थी? 1940 में। अगला क्वेश्चन है, कॉमनवील पत्रिका का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया था? आंसर होगा इसका एनी बेसेंट के द्वारा। दोस्तों, अब हम वो प्रश्न डिस्कस करेंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, तो ध्यान से सुनिएगा इन प्रश्नों को। पहला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के वर्तमान में गवर्नर कौन है? दूसरा है, साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है? तीसरा क्वेश्चन है, गुड गवर्नेंस डे कब मनाया गया? और चौथा क्वेश्चन है, टेस्ट में हैट्रिक लेने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो इन सभी के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। कल के जो सटीक आंसर दिए हैं या पिछले लेक्चर के जो सटीक आंसर दिए हैं उनके नाम है महेंद्र सिंह, रूपाली ठाकुर, संदीप पांडे और खुशबू सिंह। आप भी आंसर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। दोस्तों, आप STUDYKar को खबरिया पर फॉलो कर लीजिएगा, जहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाएंगे। इसके अलावा आप मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का Audio Course फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आपको एक कोड यूज करना है और ये कोड है हमारा STUDYKR01। दोस्तों, जैसे ही आप STUDYKR01 कोड यूज करेंगे आपको मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का Audio Course फ्री में मिल जाएगा। दोस्तों, आप हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी संपर्क कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह। चलिए दोस्तों, कुछ और इंपॉर्टेंट बातें डिस्कस करते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। आप राजा गुप्ता को अनअकैडमी पर फॉलो कर लीजिएगा, वहां पर आपको उनकी स्पेशल CLASSES, लाइव CLASSES मिल जाएंगी। और अगर आप अनअकैडमी पर कोई भी फ्री क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप एक रेफरल कोड यूज करिएगा, राजा नंबर वन। दोस्तों, जैसे ही आप ये रेफरल कोड यूज करेंगे आप उस फ्री क्लास को ज्वाइन कर सकेंगे। इसके अलावा अनअकैडमी पर जो बैचेज स्टार्ट हुए हैं दिसंबर 2021 में, तो उनको भी अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप एक रेफरल कोड यूज कर सकते हैं, राजा नंबर वन। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, जिससे STUDYKar को सपोर्ट मिल सके। और STUDYKar को फॉलो करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।